साहब जी स्वागतने आपका अबटा हुसर आ आ लाहुल नमस्ते मि महिमा वेलकम गुट ओड तेज अजे आलोग एश्जी वेलकम गुट ओड मॉणिग एक प्लस वाली क्लास अब मंदे को गोगी गुट मोणिंग एसजी नमस्ते आलोग प्रांजली अंगत सीवानी आप सबका भी स्वागत है नमस्ते प्रांजली बटा स्टार्ट करते हैं क्लास को खुस रहांगत स्वागत भी है प्लस वाली क्लास पर लास्ट टॉपिक हम लोगों ने पढ़ा है जो कल कौन सा पढ़े थे mathematical operations गुड मॉनिंग सीवानी कल mathematical operations पढ़े थे हम लोग और अब मंडे से श्टार्ट करेंगे प्लस वाली क्लास मंडे को श्टार्ट होगी और टॉपिक होगा sitting arrangement आज तो अच्छी घासी धूप निकली हुई है मंडे को जब टॉपिक स्टार्ट करेंगे तो सेटिंग अनेजमेंट टॉपिक से स्टार्ट करेंगे मंडे अभी दो क्लासेस लेंगे हम लोग एक तो ये पीटी को ध्यार में रखकर के एक सेट ही है और दूसरा बारा बजे एक नॉनवर्बल चैप्टर का एक चैप्टर होता है डॉट फिगर्स करके ठीक है तो डॉट फिगर्स के क्वेश्चन कैसे होते हैं क्या करना होता है हाला कि सबसे ज़्यादा पूछा जाता है dot figure का question Air Force के exam, Air Force में जो Fcat का exam होता है CDS का exam होता है, उसमें dot figure के question पूछ लेते हैं Technical Group जो होता है XY, उसमें dot figure के question पूछते हैं UP के exams में बहुत rare पूछा गया है कोई ने, कल नहीं है, सिवानी अभी PT का कोई scene ही नहीं है लेकिन हाँ इस वर्स PT होगा March या अप्रेल में तो बस धीमे धीमे उस ओर Tend कर रहे हैं हम लोग गुद मॉर्निंग नवीन, सरिता जी आसीश, ना जी आप सबका भी स्वागे तरह भी Welcome, Good morning अच्छा चलोए, स्टार्ट करते हैं आप क्लास बच्चा, बाकी बातें बात में बती आएंगे ठीक है, पहला प्रस्ट आप लोगों के लिए चल रहा है यूपी ट्रिपल सी के लिए या तो परिक्छा वाणी, इस्पेसली यूपी ट्रिपल सी ले रहा है तो दीख्छा पब्लिकेशन या फिर परिक्छा वाणी, ये दो बुक्स हैं, इन में से कोई एक बुक उठालो बच्चा, ठीक है तो उनी में से कुछ कॉमन चीजों को चाटा है, लगभग लगभग वैसा ही है, जैसे हम लोग रोज सामपू साले छेरजे वाली प्रैक्टिस करते हैं, लगभग वैसा ही सेट है ये, ठीक है बस क्वेस्चन का थोड़ा सा सेट में भी उपर नीचे हो, टिफिकल्टी लेवल के आधार पर, हाँ ये हमने भी अकवार में पढ़ा अभी आज सुभए सुनील पूजा, वेलकम चलिए, पहले प्रस्ण को चलते हैं बच्चा, पहला प्रस्ण आप सब के सामने रहाईए, उट्टर देखिए और बताईए सही उट्टर क्या आएगा सुक्रवार को एक नियोजित सम्मेलन इस्थान पर पहुँच कर मैंने जाना कि मैं निर्धारीत दिन के दो दिन पूर्वी पहुँच गया यदि मैं आगामी बुद्वार को वहां पहुँचता तो मुझे कितने दिन की देरी हुई होती ये वो हमसे जानना चाता है ठीक है, प्रस्ण को ध्यान से पढ़ो, सिंपल सा प्रस्ण है और मैं 10 सेकें में पोल देता हूँ आप लोगों को अमित, सौरब, रोहिनी, विवेक, वेलकम, गुड मॉनिंग, रोहिनी, स्वागते बच्चे और ये रहा इस प्रस्ण का पोल आप सब के सामने बताइए सही उत्तर के आएगा, बड़ा सिंपल सा प्रस्ण है, अधिक समय नहीं लगना चाहिए लेव, सब खतर नर्बाद के दिये 15 प्रस्ण, 19 प्रस्ण, 23 प्रस्ण, अन्तिम समय तक बढ़ता आगे है इतना बढ़ गया कि 23 प्रस्ण, लोगों ने सही आंसर कर दिया है बच्चा सही आंसर के आएगा, बड़ा सिंपल सा प्रस्ण, बजजरा ध्यान से देखना क्या बोला है उसने प्रस्ण में हमारे सामने कह रहा है कि सुक्रवार को एक नियोजित सम्मेलन इस्थान पर पहुँचकर मैंने जाना कि मैं निर्धारित दिन के दो दिन पूर्व ही पहुँच गया हूँ, ठीक है मैं पहुचा कब उस सम्मेलन में, मैं पहुँच गया फ्राइडे के दिन और जब मैं फ्राइडे के दिन वहाँ पर पहुचा, तब मुझे पता चला कि भईया सही हो, जो सम्मेलन है उसके दो दिन पहले हम पहुच गये, यानि सम्मेलन कब होगा, दो दिन बाद होगा कि नहीं होगा बच्चा तो फ्राइडे से दो दिन फॉर्वर्ड चलना था कि नहीं चलना था, केवल और केवल, इतना ही तो करना था भासा को जब आप ध्यान से पढ़ेंगे, तो कहरा है, सुक्रवार को एक नियोजित सम्मेलन इस्थन पर पहुच कर मैंने जाना कि मैं निजधारी दिन के दो दिन पूर्व पहुच गया हूँ, ठिक यानि अगर मैं दो दिन पूर्व पहुच गया हूँ, तो दो दिन बाद सम्मेलन होना चाहिए, तो बच्चा, फ्राइडे के दो दिन बाद के आएगा, एक दिन बाद सेटर्डे और दो दिन बाद के आना चाहिए, संडे आना चाहिए, ठेक है, अच्छा, मतलब कब है वो संबेलन वो संबेलन बच्चा संडे के दिन है और अब उसने हमसे काया कि यदि मैं आगामी बुद्वार को पहुंसता तो कितने दिन की देरी हुई होती बच्चा संडे को क्या है संबेलन है हमारा और अगर संडे को संबेलन है मैं पहुंसता जाकर के बुद्वार को तो संड से बुद्वार कितने दिन आगे हो गए बच्चा, मंडे एक दिन, ट्यूजडे दो दिन और वेडनेश दे तीन दिन, यह तीन दिन हुए कि नहीं हुए, यानि अगर मैं संडे की जगह है, बुद्वार को वहाँ पर पहुंचता, तो मुझे कितने दिन की देरी हुई होती, स हासा को ध्यान से पकड़ना था, ठीक है, मैं आगामी बुद्वार को वहाँ पहुंचूंगा, तो मुझे तीन दिन की देरी हुई होती, अगला प्रस, इसका उत्तर बताईए क्या आएगा, ऐसा क्वेशन एंटी पीसे मैं है था, अच्छा, इसका उत्तर बताईए क्या आ ध्यान से देखो, मैं परियाप समय देने के बाद आप लोगों को पोल देखता हूँ, अजीब टाइप का प्रस्ट है, ये रहा आप सब के सामने पोल, उसतर बताईए जरा क्या आएगा, ये रहा आप ये रहा आप ये रहा है, ये रहा है, ये रहा है, पच्छास, तिरालीस, पर्छिसत्र लोगों ने इसको सही कर दिया, जिन तिरालीस, पर्छिसत्र लोगों का सही हुआ है, लॉजिक समझ में आया, क्या चल रहा है लॉजिक आखिरकार, चार वर्ड छोड़ करके, यानि चार चार का सेट लेना है, तो अगर मैं चार चार का सेट लेता हूँ यहाँ पर, तो X, W, C और एक यह सेट हो जाएगा, T, S, 20 एक यह सेट हो जाएगा, ठीक है, देन वहाँ से, जब हम आगे बढ़ते हैं बच्चा, तो हमारे सामने सेट कितने-कितने निकल करके आ रहे हैं, P, 12, F, L, 1, 15, K, P, F, 1, 1, यह सेट हो गया हमारे सामने, और डैस, G, S, 7, एक यह सेट हो गया हमारे सामने, चार-चार के लेटर की सीरीज चल रही है, लेटर के साथ साथ नंबर भी दिये हुए, अच्छा, ऑप्सन पर अगर नजर डालते हैं बच्चा, तो पहला ऑप्सन ह हमारे सामने, एक लेटर है, ठीक है, चलो जड़ाय स्टार करते हैं, सीरीज के आधार पर बच्चा, हमको यह समझ में आ रहा है कि हर जगे पर तीन लेटर और एक नंबर वाली सीरीज चल रही है, X, W, C, T, S, 20, P, 12, L पर जब चलते हैं, तो हमको समझ में आता है कि कहां से ह हम नंबर लिखा सकते हैं, बच्चा नंबर जब उठाने जाएंगे, तो 20 किसका प्लेस वैल्यू है, T का प्लेस वैल्यू है कि नहीं है, 12 किसका प्लेस वैल्यू है, 15 लिखा हुआ है, किसका प्लेस वैल्यू हो सकता है, तो 15, K और P का तो हो नहीं सकता प्लेस वैल्यू, त इतना होता है, और S का भी place value, तो यहाँ पर यह G की place value लिखी हुई है न, और अगर यह G की place value बच्चा लिखी हुई है, तो condition कैसे बना सकते हैं, इसका मतलब है, X, W, C में, बच्चा या तो X की place value लिखी होगी, या तो W की place value लिखी होगी, X की place value 24 और W की place value कितनी होती है, 23, के साथ क्या आना चाहिए हमें दिख रहे हैं कि दो लेटर हमेशा कैसे सीरीज में लिखे हैं जैसे X और W हमेशा एक साथ आते हैं वैसे T और S हमेशा एक साथ आते हैं बच्चा तो यहां पर क्या आना चाहिए हमारे सामने 20 के बाद T S 20 लिखा हुआ है तो क्या आ सकता है हमार सबस्क्राइब नालंक है क्या चल रहा था प्रस्ण के अंदर ठीक है अच्छा प्रस्ण था अच्छा लॉजिक लग रहा था अगला प्रस्ण यह आप सकते सामने उट्टर बताइए क्या आएगा पंक्ती में कितनी लड़कियां हैं यह वो आपसे जानना चाहता है सिंपल प्रस्ण है एक सिंपल सा फिगर और प्रस्ण आपने साही हो जाएगा तर्स सेकंड बाद मैं इसका पॉल देता हूं आप लोग और यह रहा इसका पॉल उतर बताइए झाल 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 करें यह झाल झाल इतना कम आंसर चलो भईया देखो जड़ा क्या कहा रहा है प्रस्ण सिंपल है कठिन नहीं है उसने हमसे बोला है प्रस्ण में कि उत्तर की और मूँ करके खड़ी लड़कियों की एक पंक्ती में रीना पलवी के बाई और दस्वें इस्थान पर है प्रस्ण में वहाँ पर मैंने आपको dependent values वाले question करना सिखाय था यहाँ पर जब वो कहता है कि रीना पलवी के बाई और दस्वें इस्थान पर है तो रीना की value या रीना का place किस पर depend कर रहा है पलवी पर सबसे पहले किस के place को set करेंगे पलवी के जब हम पल्लवी के प्लेस को सेट करते हैं तो हमारे सामने स्थिति क्या निकल करके आती है बच्चा कह रहा है कि पल्लवी के बाई और दसमें स्थान पर है जो दाएं चोर से 21 इस्थान पर है तो पल्लवी का इस्थान बच्चा 21 है कहां से दाई और से पल्लवी का इस्थान 21 है और जैसे ही पल्लवी का इस्थान पता चलता है तो रीना का इस्थान पता कर सकते हैं क्या बोल रहा है रीना की इस्थान के बारे में कि रीना पल्लवी के बाई और दसमें इस्थान पर है पल्लवी का इस्थान दाईं और से 21 है और चलना कहां पर है बच्चा बाईं और यानि राइट से लेफ्ट जा रहे हैं तो वैल्यू को प्लस कर देंगे, कितना 10, प्लस एड करने पर कितना मिलता है हमको, 31 मिल जाता है, यह रीना का इस्थान है कहां से, राइट हैं साइट से, फिर आगे क्या बोला उसने, करा यदि मालीनी जो 22 से 17 इस्थान पर है, मालीनी जो 22 से 17 इस्थान पर है, रीना के दाहिनी और चौथे इस्थान पर है, बच्शा, रीना के उपर किसकी value depend कर रही है मालीनी की value depend कर रही है मालीनी की दो places होगे 22 से उसका इस्THान सत्रवा directly दिया गया ग्यां24 से इस्थान किस पर depend है रीना के उपर depend है तो उसने क्या बोला है कि रीना के दाहिनी और चौथ स्थान पर बच्चा रीना का इस्थान कितना है 31 कहां से दाहीनी ओर से वापस कहां जाना है दाहीनी ओर जाना है यानि दाएं से दाएं जा रहे तो value को minus करेंगे कितना minus करना है 4 31 में से 4 को minus करेंगे कितना निकल करके आ जाएगा ये बच्चा 27 निकल करके आएगा किसका इस्थान हो कहां से, राइट हैंड साइड से, लेफ्ट हैंड साइड से मालीनी का इस्थान ओल्रेडी दिया हुआ है, कितना सत्रा, तो मालीनी का इस्थान दोनों तरब से पता चल गया ना, लेफ्ट से भी पता चल गया, राइट से भी पता चल गया, उसने का पंक्ती में कितनी लड़क हैं समझ आ गया जितने लोगों का गलत हुआ था नमस्ते अभिना स्वागत अभिए कोई डाउट है इसमें डिपेंडेबल वैल्यूज वाले क्वेशन बच्चा और रेंकिंग के जितने भी बनते हैं उसमें एक एक इस्टेप आपको आगे बढ़ना होता है मालीनी का इस्थ हो का और रेना का प्लेज स्थ फिट स्थ कर लेंगे तब कहीं जाकर के पल्ल लोग मालीनी के फेस पर पहुंच पढ़ाएंगे ठीक है क्या बोला था प्रसन gosh couple उसमें बोला पल्लवी का स्थान कितना है एक्कीस है कहां से दाई ओरसे और पल्लवी के बाई ओर दसमें स्था और चौते इस्थान पर बच्चा मालीनी का इस्थान चौती और है रीना के दाहिनी और ठीक है रीना का इस्थान पता है 31 और वापस कहा जाना है दाहिनी और यानि राइट पर जा रहे बच्चा राइट से इस्थान पता है राइट से राइट की और जा रहे तो वैलू क्या कर दोगे, माइनस कर दोगे, माइनस करने पर कितना, 4 माइनस करना, 31 माइनस 4 कितना हुआ, 27, और लेफ्ट से और लेडी वैलू उसने बच्चा दी हुई थी 17, दोनों को जोड़ करके माइनस बन किया, और उत्तर अगला प्रशन इसका उत्तर बताईए क्या आएगा कौन सा तत्व अबाएं सीरे से बारवें तत्व के दाई और पांचमें इस्थान पर होगा पांच ओप्सन्स है सिंपल है के वल सीरीज को देख करके सही उत्तर बताना है और यह रहा इस प्रशन का पोल आप सब के सामने है बताईए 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 बताईवीदूर्ट टाड़ी। जाएव बच्चा परस्ण में उसने हमसे बोला है कि यदि अंतिम पंद्रह तत्तों का क्रम उलट दिया जाए ठीक है ये कंडिसर्ण हो गई कि अंतिम पंद्रह तत्तों का क्रम उलटना है तो कौन सा तत्तों 22 सिरे से 12 तत्तों के दाई और पांचवे स्थान पर होगा, बच्चा, अंतिम 15 तत्व कौन से हैं, ये सबसे पहले समझना है, देखो ज़रा, अंतिम 15 तत्व कौन से हैं, 3, 3, 6, 3, 9, 3, 12, और 3, 15, बच्चा, ये अंतिम 15 तत्व हैं की नहीं हैं, कहां से लेकर के, बी से लेकर के, पी तक की जो वैलिई जहां, पी तक जो लिखा हुआ है, तीन, 3, 6, 3, 9, 3, 12, और 3, 15, ये अंतिम 15 तत्व हो गया, फिर क्या बोला है उसने बच्चा, कहां से बारमा हैं के दाई और पांचमा होगा, बच्चा, बाइश से बारमा हैं, और राइट से कितना है, पांच माई, लेफ्ट और राइट दोनों तरफ से value है, दोनों क्या कर देंगे, add कर देंगे, कितना आया, 17, कहां से count करेंगे, लेफ्ट से count करेंगे, बच्छा लेफ्ट से दरा count करना सुरू करो, कहां पर 17 इस्थान पर पहुंचने के लिए, तो जब हम 17 इस्थान पर पहु को अप्लाई करना सो उत्तर आ जाता, ठीक है, तान्या, अमित, welcome, good morning, नहीं बचा, आज प्लस वाली क्लास नहीं है, प्लस वाली क्लास इस महिने की end हो गई है, ठीक है, कल साड़ेनों बजे कुई होगा, और फिर मंडे को वापस से प्लस वाली क्लास से स्टार्ट करेंगे, टॉपिक रहेगा, सिटिंग अरेंजमेंट, बैठक व्यवस्ता, ठीक है, चलिए, इस प्रस्न का उत्तर आया, यू, जितने लोगों का करीब 50-60-60 लोगों का गलत होता है, भया, इस प्रकार के प्रस्नों को गलत मत किया, यार, ये सीधा-सीधा प्रस्न होता है, कंडिशन आपके सामने दी हुई है, सीरीज आपके सामने दी कम सकम, गिनने में तो गलती मत करों, तुम लोग गिनने में भी गलती कर देते हो, कभी-कभी, अगला प्रस्न, उत्तर बताइए क्या आएगा, ये सेट के समान संख्या कौन सी है, ओप्सन है, चार आपके पास, मौडरेट लेवल का रहेगा, राहूल बहुत सिंपल नहीं हो सकता है, ना ही, और चुकि पहली बार करा रहे हैं, इसलिए बहुत कठिन पर भी नहीं जाएंगे, मौडरेट लेवल का सेट रहेगा, ये रहा पोल आप सब के सामने है, वाँ, इतने सारे सही अंसर, बढ़े हैं, बहुत बढ़े हैं, 65, 65, 65 लोगों का अंसर सही आया है, क्या लॉजिक क्या लग रहा है, सिंपल प्रस्न है, क्या लॉजिक लग रहा है, 992, 733, 845, 632 करके, एक हमारे सामने नमबर्स का सेट दिया गया है, ठीक है, नमबर्स के इन सेट के आधार पर उसने बोला है, उस संख्या को चुने, जो दिये गए सेट के समान है, तो लॉजिक क्या लगाया है, 992, 733, 733, 845, 845, 632, देखने हम लगता है, कि नमबर्स रीड जैसा कोई क्वेश्चन है, लेकिन ये संख्याओं का बच्चा सेट है, हमको संख्या के अंदर लॉजिक पता करना है, कि संख्या में लॉजिक क्या लग रहा है, 9, 9, 2 करके दिया हुआ है, 9, 9, 18, और 8, 9, नहीं होगा, ठीक है, 9, 2, 18, और 8, 9 हो जाएगा, हाँ, देखो क्या चल रहा है बच्चा, अगर मैं पहली और अंतिम संख्या को क्या करूँ, आपस में मल्टिप्लाई करूँ कितना आता है, अठारे, और अठारे को बच्चा वापस से जोड़ के सिंगल डिजिट में कनवर्क रहें, तो 1 प्लस 8 किसके बराबर होता है, 9 के, यानि बीच वाली संख्या मिल रही है ना, सातियां 21, बच्चा 21 को जोड़ देंगे, 2 प्लस 1 कितना आ जाएगा, 3 आ जाएगा, अठारे, चालिस, चालिस यानि 4 प्लस 0 को जोड़ने पर कितना आ रहा है, 4 आ रहा है कि नहीं आ रहा है, यानि पहली और अंतिम संख्या को अगर गुना करते हैं, और गुना करने के बाद जो संख्या हमारे सामने आती है, उन संख्याओं को आपस में क्या कर दिया जाए, जोड़ दिया जाए, तो जोड़ने पर कहां, बीच वाली संख्या पर पहुंच रहा है, उसी प्रकार से सातियां 21, 2 प्लस 1, 3 हो रहा है, 6 दूनी 12, 1 प्लस 2 कितना हो रहा है बच्चा 3, क्या बाकी में ये लॉजिक चल रहा है, 4 एक तम 4, 1 आ रहा है भी इसमें कैंसिल, 6 तियां 18, कैंसिल, 5 योको 20, 2 प्लस 0 बच्चा कितना आएगा, 20 यानि 2 प्लस 0, 2 आ जाएगा, option कौन सा सही हो जाएगा, option number C वाला सही हो जाएगा, समझ आ गया सबको, समझ आ गया, चलो, अगला प्रस्त, उत्तर बताओ क्या आएगा, France, Spain, Germany, सही संबंद धूड़िये, सही संबंद क्या है, मौसमी समा वेलकम, France, Spain, Germany, की तरह, कौन सा विकल्ब, समानता दर साथा है, जनर्रल नॉलेज, जोग्राफी, वल्ड जोग्राफी, सब है, और मैं दस सेकंड बात देता हूँ, पोलिस प्रस्न का प्रेमिट, ये रहा बच्चा पोल, उत्तर बताओ, बढ़ियां, बहुत बढ़ियां, बढ़ियां, बहुत बढ़ियां, लोगों का आंसर है, गल्फ कंट्रीज हैं, इराक, कुवेट, और इरान, फ्रांस, इस्पेन और जर्मनी में क्या लॉजिक है, बढ़ियां, इराक, कुवेट, और इरान, ये सारी के सारी गल्फ कंट्रीज हैं, वैसा ही कुछ लॉजिक हमको लगाना था, फ्रांस, इस्पेन और जर्मनी के आधार पर, बच्चा, फ्रांस, इस्पेन और जर्मनी ये क्या है, तिन अलग-अलग देशों के नाम है, और जो बीच वाला देश लिखा हुआ है, जिस्पेन ये फ्रांस और जर्मनी के बीच में आता है Map के अकॉर्डिंग जब हम चलते हैं तो map के अकॉर्डिंग फ्रांस और जर्मनी के बीच में कौनसा देश आता है इसलिए प्रेस्पेन अता है इसलिए प्रस्ण का उत्तर क्या हो जाएगा option number c उसने हमसे पुंचा था कि कुछ सब्द दिये गहें यह France, Spain, Germany को सब्द दिये गहें जो किसी न किसी तरह से संबन्धित हैं ठीक हैं वही संबंध पता करके हमको सही विकल्प बताना था संबंध क्या था पच्छा France, Spain और Germany में फ्रांस, Spain, Germany तीनों अलगलग देशों के नामे और इस्पेन कहां पर पढ़ता है, फ्रांस और जर्मनी के बीच में, उसी प्रकार से इराक और इरान के बीच में कौन पढ़ता है, कुवेट, तो प्रस्न का उत्तर क्या हो जाएगा, option number C वाला, अगला प्रस्न, उत्तर बताईए, गुड मॉनिंग नेहाग अगला प्रस्न और पोल ये रहा आप लोगों के सामने, उत्तर बताईए क्या आएगा? 36 प्रतिसर लॉजिक क्या है? क्या लॉजिक है प्रस्न का? रड़ भूमी जिस प्रकार संघर्ष से संबंदित है, वैसे ही इन में से कौन संबंदित होगा? बिल्कुर से, एक्दम करेक्ट जवाब सरिता जी, संघर्ष कहां पर होता है बच्चा? रड़ भूमी पर? संघर्ष यानि की दो पच्छों के बीच जो मार्क उटाई होती है, वो कहां होती है? रडभूमी पर होती है कि नहीं होती है या जहां पर मारक उटाई होने लगे ठीक है अच्छा पोल नहीं आया तो जहां कहीं भी मारक उटाई होने लगे बच्चा वही रडभूमी बन गई हमारे लिए है की नहीं तो संगर्स कहां पर होता है, संगर्स होता है बच्चा, जान न ले ओ यारतुन, संगर्स कहां पर होता है बच्चा, रडभूमी के अंदर होता है, ठीक है, वैसे ही संगर्स जब रडभूमी पर होता है, तो चर्चा कहां पर होती है बच्चा, मंच पर होती है, ठीक है, कहां पर उती है मर्च पर ये रहा आप सबके सामने प्रस्न का उत्तर अगला आपके सामने ये रहा बताइए सही उत्तर क्या होना चाहिए पूर्व धाना का प्रस्न है सही उत्तर क्या होगा चार ओप्शन्स आप पूर्व धाना है बच्चा और पड़ो फिर में देता हूं पूल दा सेकेंड बाद ये रहा पूल आप सबके सामने उत्तर बताइए हाँ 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 आप 40-30 लोगों का सही है, कि पहला और दूसरा दोनों ही गलत है, बच्चा क्या कही क्या रहा है प्रस्ट में हमारे सामने, कहता है कि अपने कार्याले में समय की पाबंदी लाने के लिए हमें अपने कर्मचारियों को यात्रा भत्ता देना चाहिए, ठीक है, एक कंपनी का इंचार आज बोलता है कि यदि हमें कार्याले में समय की पाबंदी को अपलाई करना है, यानि टाइम को या अनुसासन को अपलाई करना है हमको, ठीक है, तो बच्चा उस आधार पर हमें कर्मचारियों को यात्रा भत्ता देना चाहिए, ठीक है, अगर हम कर्मचारियों को यात्रा कार्याले में वापस आ जाते हैं, यानि समय का पूरा सदुपयोग करते हैं, तो आपको यात्रा भत्ता मिलेगा, प्रोटसाहन के तौर पर, ठीक है, अगर हम समय से कार करते हैं, तो हमें क्या मिल रहा है, प्रोटसाहन के तौर पर यात्रा भत्ता मिल रहा है, ठीक है, ऐसा ए कालवी प्रिबंधक्स अगर ये बात हमसे बोली है, तो बच्चा इस क्लास के आधार पर, इस statement के आधार पर बच्चा हमने क्या सोच करके किया होगा, हमने यही सोच करके ये बात बोली होगी, कि अगर हम अपने करमचारियों को यात्रा बत्ता का एक प्रोटसान देंगे, त समय से काम को निप्टा करके वापस कारे ले आने का प्रियास करेंगी, तो इसका मतलब है समय की पाबंदी लाने में यात्रा बत्ता सायक हो सकता है, लेकिन उसने कैसारी statement बोल दिया, अजमसन हमको negative अजमसन बोल दिया, इसले पहला वाला बच्चा क्या हो गया, गलत हो गय आप company में हमेरे साब बहुत अच्छे employee रहे हैं, तो वार्सिक समारों में आपको best employee का एक award दिया जा सकता है, लेकिन केवल अनुसासन आप में रहते हैं, काम कोई नहीं करते हैं, केवल अनुसासन में रहते हैं, इसलिए आपका award मिलना चाहिए, ये गलत हो जाएगा, अनु के आएगा, अच्छा तुम क्लास धूंड़ रहते हैं, मिली नहीं, ध्यान से उतर गया होगा, हमने बताया था, कि कल सुबह प्लस वाली नहीं, स्पेसल वाली क्लास होगी, स्वागत है सानु, वेलकम, अंतर नहीत की मीनिंग अंग्रेजी में, अभी एमको ध्यान थी, इंप्लिसिट चित्रा, इंप्लिसिट होता है, अंतर नहीत की मीनिंग, और ये रहा इस प्रसण का पोल आप सब के सामने, सिंपल सा प्रसण है, आसानी से आ जाएगा, ये रहा उत्तर, बताओ क्या आएग झाल झाल जाल दो 83-63 लोगों का उत्तर सही है थीक है 83-63 लोगों का उत्तर सही है भले ही मन में कुछ और चल रहा हो लेकिन समाजिक डैरों में रह करके उत्तर देना है तो कह रहा है statement में जिन लोगों ने स्वैंद दहेज लिया है वही दहेज के विरोध में अधिक बोलते हैं ठीक है जिन लोगों ने स्वयम दहज लिया है, वही दहज के विरोध में अधिक बोलते हैं, इस दिये गए कथन से निसकर्स क्या निकाल सकते हैं, पहला निसकर्स बोलता है कि कथनी से करनी कथिन होती है, ठीक है, कथनी से करनी कथिन होती है, जायसी बात बच्चा कि हम स्वयम दहज लेकर के बैठें और दूसरों को ग्यान दे रहें कि नहीं, दहेज बहुत बुरी चीज होती है, दहेज कभी लेना ही नहीं चाहिए, ठीक है, और दहेज अगर नहीं लेना चाहिए, बोल ये रहें, और खुद दहेज ले रहें, खुद जबज़स तरीके से, इसका मतलब है कि कथनी करनी से कथिन होती है, पहला वाला निसकर्स एकदम solid fit बैठता यहां पर तो पहला निसकर्स बच्चा क्या हो गया, सही हो गया, दूसरा निसकर्स क्या कर रहा है, लोगों के दोहरे आदर्स है, उपर वारा statement हमको दिखा रहा है, दोहरे आदर्सों का मतलब क्या होता ह कि हम कहते कुछ और हैं, कलते कुछ और हैं, दिमाग में हमारे कुछ और होता है, दुनिया को दिखाने के लिए वो कलते हैं, लेकिन हमारे दिमाग में अंदर कुछ और चल रहा होता है, अगर मौका मिल जाए, तो फिर हम वो काम करने से चूके नहीं, ठीक है, एक कहवत बोली जाती है, जिसको लेकर के गावों में, मुँ में राम बगल में छूरा, मुँ में तो राम नाम का सब्द लिए घूमते हैं, लेकिन बगल में छूरा दवाय मिलते हैं, जैसे मौका में खड से छूरा अंदर घूमते हैं, तो वो आली स्तिती होती है, लोगों के दोहरे आदर् तो बच्चा ये second वाला भी निसकर्स कैसा होगा, सही होगा, और अगल दोनों निसकर्स सही हैं, तो प्रस्ण का सही उत्तर क्या निकालेंगे, option number C वाला, ठीक, अगला प्रस्ण ये रहा आप सब के सामने, बताए उत्तर क्या आएगा. प्रस्ण का पोल आप सब के सामने, उत्तर बताए क्या आएगा, एक जगे केवल एंगल लिया गया है, कर लेंगे आप लोग, हम लोग तो तीन-तीन, चार-चार एंगल वाले प्रस्ण कर चुके हैं. यह तो सिंपल प्रस्ण था, लेकिन अधिक लोगों का गलत है, चलना कहां से स्टार्ट किया है, और कितनी दूरी को तै किया है, फिर वे बाईं और मुड़ी और लगभग 25 मीटर तक चली, बच्छा यहां से कहां पर मुड़ती है, बाईं और इस तरह पड़ेगा, और बाईं और मुड़ करके कितनी दूरी को तै किया है, उसने 25 मीटर की दूरी को तै किया, फिर से बोलता है कि फिर से बाइं मुड़ी और 80 मीटर तक चलती है, यहां से बाइं और मुड़ेगी तो बाइं कहां पड़ेगा, नीचे की और पड़ेगा, और कितनी दूरी को तै किया है, 80 मीटर की दूरी को तै किया है, इसके बाद बो ओलाया कि 45 डिगिरी के कोण के साथ कहा मुरती है, अपने दाई और मुरती है, तो एक बात बताू बच्चा, दीपा एकदम सीधे जा रही थी, तुर कितने एंगल से मुरना है बच्चा, 45 डिगरी के कोण से मुरना है, अच्छा मैं कोई एंगल ना देता याँ पर, मैं कहता कि दीपा को अपने दाइं ओर मुढ़ना है, तो बच्छा दाइं ओर किण ओर होता, इस तरप मुढ जाती सीदे, ठीक, और अग़र मैं कहता कि 90 डिगरी के एंगल से दाइं ओर मुढ जाती अपने, ठीक है, लेकिन जब मैं कहता हूँ कि 45 degree का आंगल लेना है बच्छा तो ये और ये totल एंगल कितना है 90 यानि इसके 20 से ओकर के गुजरेगी की ना है और अगर 20 से ओकर के गुजरेगी तो ये एंगल कितना निकल करके आएगा 45 degree का और प्रशन का सह confidently उत्तर के आ जाएगा उसने हम से पूचा है अंतमेवे किस दिसा से आगे बढ़ रही होगी, तो बच्चा एक कौन सी दिसा नजर आती है हमको, जब आप यहाँ पर खड़े होगे, तो यह पश्चिम दिसा होती है, यह दच्छिन दिसा होती, दोनों के बीच से उकर की जा रही न, और अगर दोनों बी की साइड मुड़ा दिया था, मतलब इस तरफ टर्ण ले दिया था, यहाँ पर टर्ण ले लिया था आपने, ठीक है, चलो, अगले प्रस्ट्रबर्थ, नौथ वेश्ट, अच्छा, समझ गया है, अभी उस पर फिर डिसकसन करके सिवा लिए, ठीक है, इस प्रस्ट का उ नमक मिलाया जाता है, उचाही पर तापमान कम होता है, क्या दोनों स्टेट्मेंट सही है, और अगर सही है, तो क्या सही व्याक्या है, यह वो आपसे जानना चाहता है, उत्तर बताईए पढ़ करके, और मैं आपको देता हूँ पोल इस प्रस्ट का, आफ्टर 10 सेकंड, 10 to 15 सेकंड, बताओ जरा सही उत्तर क्या आना चाहिए, और यह रहा आपके सामने पोल, बताईए उत्तर, बहुत सारे लोग A पर गए हैं, और B पर गए हैं 31-35 लोग, ठीक है, क्या कहा रहा है बच्चा, प्रस्ट में, पहले कथन में उसने हमसे बोला है, उचाई पर खाना पकाने के लिए नमक मिलाया जाता है, ठीक है, उचाई पर खाना पकाने के लिए नमक मिलाया जाता है, इस कथन का मतलब कहा है, कहां नमक मिलाते हैं आखिर का, कहां नमक मिलाते हैं खाना पकाने के लिए, क्या मतलब क् इस चीज़ का, उचाई पर खाना पकाने के लिए नमक मिला जाता है, और दूसरा इस टेट्मेन बोल रहा है, रीजन बोला है, उसने कि उचाई पर तापमान कम होता है, परस्चुकों जब आप ध्यान से पड़ते हैं, तो उसने काया कि बईया दो हमारे सामने कथन और कारण करके दिये गए, कथन और कारण दोनों सही है कि नहीं, सबसे पहले ये बताओ, ठीक है, कथन और कारण दोनों सही है कि नहीं, अच्छा अगर कथन और कारण दोनों सही है, तो क्या पहले वाले कथन की सही व्याक्या नी स्थिती में, पहला प्रस्ट्र के बोलता है कि यदि ए और आल डोनों सही है और आर एकी सही व्याक्या यानि ये जो रीजन दिया गया है, उंचाई पर खाना पकाने के लिए नमक मिलाने का वो रीजन क्या है, एकदम पर्याप्त रीजन है, नहीं, ये कैसा गलत रीजन है, ग वो correct नहीं दिया गया तो ये वाला option क्या हो जाएगा? option number B correct हो जाएगा अब होता क्या है बच्छा? उचाई पर खाना पकाने के लिए नमक मिलाया जाता है क्योंकि तापमान कम होता है? नहीं क्योंकि उचाई पर दबाव कम हो जाता है ठीक है, जब हम उचाई पर पहुंसते हैं, तो दबाव कम हो जाता है, दबाव कम होने की वजए से पानी का जो उबलने का बिंदू है, वो कितना होता है, हीटिंग पॉइंट कितना होता है, किस पॉइंट पर पानी उबलने लगता है, पता है, फिजिस का क्वेश्चन है, सि इस्तिती पर 100 degree centigrade पर पानी उबनने लगता है, लेकिन जब हम उचाई वाली जगह पर होते हैं, जहां पर दबाओ बच्छा कम होता है, तो पानी 100 degree centigrade पर नहीं उबलता, बलकि और कम हीट में ही उबनने लगता है, यानि पानी का जो उसमा बिंदू होता है, वो क्या हो जाता है कम हो जाता है, और जब पानी का उसमा बिंदू कम हो जाता है, तो पानी जल्दी गरम हो जाता है, ठीक, पानी तो जल्दी गरम हो जाता है, लेकिन बच्छा, पानी में किसी चीज को पकने के लिए जो समय चाहिए, वो समय उतनी देर सक नहीं होता, ठीक है, जोकि पानी जल विंदू को पर्याथ मातरा में मेंटेन करके रखे और जब वो मेंटेन करके रखता है, तो खाना भी प्रॉफल तरीके से पक जाता है, तो ऐसा होता किसी वज़ेसे है, बच्चा, ऐसा होता है दबाओ की वज़ेसे, नाकी तापमान की वज़ेसे, तो ये reason गलत है, व्याख्या सही नहीं है, लेकिन दोनों चीजे क्या है, दोनों statement आपस में बच्चा क्या है, सही है, तो प्रस्ण का सही उत्तर क्या हो जाएगा, option number A वाला हो जाएगा, समझ आ गया, चली, अगले प्रस्ण क्यों बढ़ते हैं बच्चा, ये रहा अगला प् बच्चा, D वाला option हमाने सामने की A गलत है, लेकिन R सही है, लेकिन A वाला गलत क्या है बच्चा, A वाला सही है, मुचाई पर खाना पकाने में नमक का इस्तिमाल ज्यादा किया जाता है, खाना पकाने के दौराण, नो रिस्क, नो गेन से आप क्या समझते हैं, ठीक है और ये रहा आपके सामने इस प्रस्ण का पोल, बताईए सही उत्तर क्या आना चाहिए, बताओ जल्दी से, प्रस्ण में, उसने बोला है, की नो रिस्क, नो गेन, ये जो स्टेटमेंट दिया गया है छोटा सा, या एक यह चोटी सी काहवत है, आप इससे क्या समझते हैं, क्यवल और क्यवल ये जानना चाहता था, कहता है की नो रिस्क, नो गेन से, आप महसूस करते हैं कि जोखिम का मतलब कोई लाब नहीं है, ठीक है, जोखिम का मतलब कोई लाब नहीं है, क्या ऐसा लिखा हुआ है, क्या no risk, no gain का मतलब, उसने का कोई जोखिम नहीं तो कोई लाब नहीं, और आप क्या समझ रहे हैं कि जोखिम का मतलब कोई लाब नहीं, प टाइब का, नो रिस्क, नो गेंड टाइब का, तो नारा सही है, लेकिन आप उससे समझ किया रहे हैं, आपको क्या फर्क पड़ रहा है, उससे ये जानना चाहता है, इसका भी कोई मतलब नहीं होगा बच्चा, अनावस्यत जोखिम को सुईकार करना मूर्खता पूर्ण है, ठिक, और दूसरा, महसूस करते हैं कि इस्थिती को पूरी तरह से आखने के बाद ही जोखिम उठाया जा सकता है, अनावस्यत जोखिम नहीं लेना चाहिए, ये भी सही बात लिखी है, लेकिन दोनों में से सही स्थिती कौन सी है, दोनों में से सही उत्तर कौन सा हो सकता है, no risk no gain का मतलब है बच्चा, वह अगर हम risk नहीं लेंगे, तो हमें लाब नहीं मिलेगा, अच्छे लाब के लीए आपको risk लेना पड़ता है. ठीक है? लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि risk लेने का मतलब है, एक अंधा अगर कुछ हो जाता है तो हम उस घाटे से या उस रिस्क लेने के बाद की जो इस्तिती होगी उससे उबर सकते हैं कि नहीं उबर सकते हैं इन सारी चीजों का आकलन करने के बाद जोखिम उठाया जाता है जोखिम उठाना जरूरी है अगर आपको अच्छा करना है तो जोखि को स्विकार करना मातुपूर यह तो प्रस्ण का सही उत्तर क्या हो जाएगा केवल और केवल ऑप्सेन नंबर डी वाला अगला प्रस्ण आप सब के सामने बेहत सिंपल प्रस्ण है पुस्तर बतागे क्या आएगा झाल करें हम झाल फ्रस्ण नंबर यह तो जड़ता किरें का सामने आएगा को जड़ता। और यह रहा इस प्रस्ण का पोल आप सबके सामने उत्तर बताईए बहुत सिंपल सा प्रस्ण था साले दस तक लेंगे बच्चा इसके बाद 12 वजे से दूसरी क्लास से स्टार्ट करेंगे इतना सिंपल सा प्रस्ण है और बहुत सिंपल तरीके से पी कहां ऑप्सन दिया था मैंने तो ऑप्सन नंबर डी दिया है ऑप्सन बी दिया था क्या हमने तो डी दिया था रहा है बच्चा प्रस्ण में कह Vision 4 बच करके 47 मिनटपर गंटे ऑर मिनट की सुई के बीच कितने डिगरी का कोर बना होगा बच्चा 4 बच करके 47 मिनटपर समय कितना होता है अगर मैं 4 बच करके 47 मिनटपर चलता हूँ गंटे की सुई कहां पर होगी चार पर और मिनट की सुई कहां पर होगी 47 पर होगी ठीक है गंटे की सुई 4 पर और मिनट की सुई 47 पर होगी अच्छा इस इस्थिति के आधार पर बच्चा जब हम आगे बढ़ते हैं तो वो हमसे क्या कहता है आपसे चार बच करके 47 मिनट पर जब हम आगे बढ़ते हैं तो बच्चा वो हमसे कहता है कि घंटे और मिनट की सुई के बीच इस समय कितने डिगरी का कोण बरना होगा, कोण कैसे निकाल सकते हैं बच्चा, मैंने आपको सिखाया था कि अगर समय, मिनट वाला समय आपको पांच के मल कर लेंगे, तो यहाँ पर मिनट में कनवर्ट करना जादा आसन रहेगा, बच्चा ये ओल्रेडी 47 मिनट लिखा हुआ है, और ये क्या है, चार घंटे, ठीक है, इसको अगर मिनट में कनवर्ट करना होगा, तो क्या करोगे, पांच से गोणा करो भी, ये कितना निकल करके आ या 20 मिनट हो गया बच्चा की नहीं हो गया, अचा ये 20 मिनट लिखा है बच्चा और ये 27 मिनट लिखा है, 20 और 27 मिनट, कितने मिनट का डिफरेंस इनके बीच में, इनके बीच में बच्चा 27 मिनट का डिफरेंस आएगा की नहीं, अब आपको पता है कि 1 मिनट में केवल औ डिग्री हो जाएगा, तो ये आगया 162 डिग्री, लेकिन 162 डिग्री का तो एंगल नहीं बन रहा होगा, बच्चा, क्यों नहीं बन रहा होगा, क्योंकि 4 बच करके 47 मिनट पर घंटे वाली जो सुई होगी, बच्चा, वो 4 से आगे बढ़ चुकी होगी, घंटे की सुई 4 से आगे बढ़ चुकी, कितना आगे बढ़ चुकी होगी घंटे की सुई 4 से, तो बच्चा, जब घंटे की सुई 4 से आगे बढ़ेगी, तो कितना आगे बढ़ती है, जितने मिनट होते हैं, मैंने कहा था, उसका बटे 2 कल देती है, ये बटे 2 क्यों कलते हैं, घंटे की सुई द जब आप मिनट वाली सुई पर खड़े होते हैं तो घंटे की सुई आपको पास आते हुए नजर आ रही ना और अगर पास आते हुए नजर आ रही तो माइनस कर देंगे कितना आना चाहिए 138.5 डिगरी क्या हमको कहीं पर 138.5 डिगरी का आंसल नजर आ रहे है नहीं तो प् जादा अगला प्रेस उत्तर बताईए निल्द लिखिप कथनों का परिच्छन कीजिया हुआ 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 और यह रहा इस प्रस्ण का पोल आप सब के सामने खाली देखेने में बड़ा लग रहा है लेकिन बड़ा सिंपल सा प्रस्ण है और यह रहा पोल उत्तर बताऊ क्या आएगा हुआ है ऑ सेंतालिस मिनट कहां पर और चार यहां पर नहें यहाँ पर दिखा दिया थो नॉर्मल वो तो हमेरे सामने इमेजनरी होका है क्लिए अगर रानी ने रतना से कम अंक पराप्त किये हैं और रतना ने रमा से अधिक अंक पराप्त किये हैं और रतना ने रमा से अधिक अंक पराप्त किये हैं और रतना ने रमा से अधिक अंक पराप्त किये हैं बचा तो इन दोनों के ही आगे कि हम रतना को लगा सकते हैं यहाँ पर ठीक है इन दोनों के ही आगे रतना को लगा सकते हैं फिर बोला है पदमा ने रमा से अधिक किन्तु रतना से कम रमा से अधिक लेकिन रतना से कम अंक प्राप्ति यानि बीच में कौन हो जाएगी बच्छा बीच में इनके पदमा आ जा तो रीडर को किस प्रकार लिखा जाएगा उतर बताईए क्या आएगा किस प्रकार से रीडर को लिखेंगे और मैं दस सेकेंड बाद इसका पोल देता हूँ आप लोगों को कि यह रहा पूल सिंपल एतरस निक्दम उतर बताईए इस कि अच्छा आएगा को हमें जाएख लिखेंगे जाएगे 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 और सथ प्रतिशत क्या कह रहा है बच्चा जरा ध्यान से देखो उसने हमसे प्रस्ट में बोला है मिनरल का कोड क्या लिखा हुआ है क्यू आर एस्टी यूवी डब्लू करके लिखा हुआ है साउंड का कोड कह रहा है A B C S D करके लिखा हुआ है करा उसी भासा में रीडर का कोड क्या हुआ जानना चाहता है तो देखो, एक बात मैंने हमेशा आप लोगों को सिखाई है, coding, decoding के questions में, कि अगर एक से ज़्यादा word का code आपको प्रस्ण में दिया गया है, और फिर तीसरे word का code आपसे पूँच रहा है, तो बच्चा बहुत अधिक संभावना होती है, कि वो कैसा code होगा, या वो कैसा question होगा, जिसके code आपस में कही न कहीं पर कोई एक लेटर के आदार पर common होना चाहिए, ठीक है, जैसे mineral को और sound को देखते हो बच्चा, तो common लेटर आपको कौन सनजर आ रहा है, मिनरल में आपको N मिल रहा है, sound में भी आपको N मिल रहा है, अगर हम सीधे सीधे चल करके बच्चा घ्यान देखते हैं, क्या कह रहा है, कि N का code बच्चा क्या होगा, N तीसरे नमबर पर है, क्या है, हमारे सामने S है, उसी प्रकार से क्या, यहां पर भी N का code S दिया गया है, तो हम चेक करते हैं, तो N का code बच्चा क्या दिया गया है, S दिया गया है, ठीक है, यानि दो letter common, एक letter common मिला, और उस common letter का जो बच्चा code है, वो भी क्या है, दोनों में समान है, यानि संभावना है कि इनी सब्दों को उठा करके, इनी letters को E का code बच्चा, तो देखो, यह E लिखा हुआ है, चौते नंबर पर और यह T है, तो U और T हो गया, क्या, UT से को, यहां, बिल्कुल start हो रहा है, option number B वाला, A का code निकालोगे, तो क्या नजरा रहा है, V, फिर D का code निकालोगे, तो D का code D ही दिया हुआ है, यहां पर क्या हो ग प्रस्ण के अलावा किस नाम से भी जाना जाता है, CD को compact डिस्क के अलावा किस नाम से भी जाना जाता है, और यह रहा आप सब के सामने इस प्रस्न का पोल, उत्तर बताओ क्या आएगा, तहले ले लिए उत्म लुगिका, क्या बोला है बच्चा, प्रस्ट में उसने, CD compact डिस्क को किस नाम से भी जाना जाता है, ऑप्टिकल डिस्क के नाम से भी जाना जाता है, बच्चा, CD-RW, यानि Read और Write, दोनों कर सकते हैं, यह क्यवल CD, Read होता है, CD-R करके लिखा जाता है, ठीक है, साथी साथ आपके सामने आता है, DVD-R का, ठीक है, और दूसरा आता है, आपके सामने, Blue-ray डिस्क, यह चार आता है, आपके सामने, Optical डिस्क के अंतरगत, ठीक है, तो CD, Compact डिस्क को और क्या-क्या बोला जाता है, Optical डिस्क भी बोला जाता है, CD read write को भी क्या बोला जाता है, optical disk बोला जाता है, DVD को भी बच्चा क्या बोला जाता है, DVD याथ को भी optical disk बोलते हैं, blue rear disk को भी क्या बोलते हैं, optical disk बोलते हैं, ठीक है, इन सारी चीजों को बोला जाता है, तो बच्चा CD को compact disk लावा और क्या नाम दिया जाएगा, ठीक है, अगल उत्तर मताईए। कौन सी device, program और data के बीच का अंतर सम्जती है। और यह रहा आपके सामने poll, उत्तर बताई। कौन सी device, program और data के बीच का अंतर समझती है। यह कॉमन सेंस का प्रस्ण था सीधा सीधा मुझे सामने 56 प्रितिसर्ट के वल सही उत्तर है बच्चा जब वो हमसे कह रहा है कि कौन सी डिवाइस प्रोग्राम और डेटा के बीच का अंतर समझ सकती है इंपूट और आउटपूट डिवाइस तो नहीं समझती है प्रोग्राम होता का है बच्चा प्रोग्राम कहां पर होता है प्रोग्राम हमारे system की memory में होता है, अच्छा प्रोग्राम में तो system और data, memory में data और program दोनों चीज़े होती है, लेकिन हम जब कोई काम perform कर रहे होते हैं, तो हमारे system को कैसे पता लगता है, कि हमको यही काम perform करना है, और इस काम केले हमको यही वाला data चाहिए होगा, यह जो डिप्रोग्राम और डेटा की बीच के अंतर को समझती है माइक्रो प्रोसेसर इनके अंतर के बीच को समझती है अगला प्रस्ट Motherboard की component की बीच information किसके माध्यम से travel करता है Motherboard जो होता है हमारे system में उसके components के जो अलग-अलग components लगे होते हैं उनमें information किसके माध्यम से travel करता है ये वो आपसे जानना चाहता है और ये रहा आप सबके सामने पोल उत्तर बताईए इसके बावजूद भी तो 32% लोगों ने सही किया बताने के बाद भी केवल 32% लोगों ने सही किया भया पेरिफेरल डिवाइसेस के collection को बोला जाता है ठीक है पेरिफेरल कोई component नहीं है flash memory नहीं cmos नहीं बसेस के माध्यम से travel करता है ठीक है किसके माध्यम से buses के हमारे सामने जो motherboard होता है बच्चा इस motherboard में तमाम छोटे-छोटे से components लगे होते हैं कहीं पर register कहीं पर cache memory कहीं पर ROM कहीं पर RAM लेकिन motherboard के एक area से दूसरे area तक यानि CPU तक जो processing unit है हमारा या जो control unit है वहां तक कैसे transfer होता है बच्चा वहां तक transfer होता है buses के माध्यम से ठीक है वहां तक कैसे buses के माध्यम से transfer होता है तो प्रशन का से उतर क्या हो जाएगा option number B वाला अगला प्रशन accessories जिस इस्थान पर system unit से जुड़ते है उसे क्या कहते है ठीक है accessories जिस इस्थान पर जुड़ते है उसे क्या बूटते है यह रहा आपके सामने पोल राहूल बचा पोल दे तो रहे है तो क्या आप सेकता मैसूस हो रही क्या की नहीं हमको कमेंट भी करना चाहिए answer का वैसे कमेंट करो यार पोल अगर ना आ रहा हूँ और यदि पोल आ रहा है तो प्रया सिकरो कि पोल पर कमेंट करो ठीक है अच्छा अब यहां बस लगा दी है 20 परसिंट लोग ठीक है 20 परसिंट लोग बस बच्चा एक अंतिम कोश्चन करके उसको खतम करते है बस लगा दिये है ठीक है अरे बस नहीं होगा अभी अभी समझाया थी कि बस डिवाइस के अंदर यानि कंट्रोल यूनिट के अंदर तक डेटा को ट्रांसफ़र करने का काम करती है जोड़ करके ठीक है तो बच्चा प्रस्ण का सई उत्तर क्या हो जाएगा केवल और केवल पोर्ट पर जितने भी प्रकार के एससरी होते हैं आपके वो एससरी कहां पर लगाई जाते हैं बच्चा पोर्ट से connect करके system और devices को एक साथ connect किया जाता है, ठीक, अगला और अन्तिम प्रसनाची क्लास का विशेष प्रकार के संगीत उपकर्णों को soundcard से कौन सा port जोडता है, ये वो आप से जानना चाहता है और ये रहा इस प्रसन का, अन्तिम प्रसनाची क्लास का pol, उत्तर बताएंगा. पर गए हैं बहुत सारी लोग यूएसबी एक पोर्ट होता है बच्चा लेकिन यूएसबी पोर्ट पर म्यूजिक से संबंधित ठीक है हाँ प्लस वाली क्लास में कराये थे बताया भी थे इसको म्यूजिक से संबंधित जो करण होते हैं हमारे सामने उनको USB port से नहीं जोडा जाता है, ठीक है, उनको किसे जोड़ते हैं, बच्छा, M-I-D-I से जोड़ते हैं, that is, Musical Instrument Digital Interface, ठीक है, Musical Instrument Digital Interface, पूछा गया है, इनका full form भी कई बार बता दिया है, मैंने तेज, M-I-D-I का full form क्या होता है, बच्छा, Musical Interface, Musical Instrument Digital Interface, लिख लेना आपने इसाब से, M-I-D-I एक विशेश प्रकार का port होता है, अगर आप अपने सिस्टम में देखेंगे, तो मुक के रूप से सिस्टम के बाई और, लैप्टॉप के बाई और ये port होता है, और लैप्टॉप के बाई और ये port होता है, ये normal USB port से size में होता है, ठीक है, और इसमें आप mic वगेरे को, या other sound synthesizers होते हैं, उन सारे devices को आप यहाँ पर, M-I-D-I में जोड़ते हैं, ठीक है, तो इस प्रस्ने का सही उत्तर क्या हो जाएगा, M-I-D-I हो जाएगा, मिनी कुछ नहीं हो, खाली option एक जैसा रखने के लिए बना दिया है, मिनी और मिडी करके, ठीक, चलिए, तो अब leaderboard पर चलते हैं, आज की class को ये पर खतम करते हैं, दोपहर 12 बज़े वापस से मुलाकात होगी, और दोपहर 12 बज़े जो topic हैं, special class के, dot figures के कुछ questions करेंगे, dot figures के साथ-साथ, missing term के कुछ questions करेंगे, missing term के साथ-साथ, कुछ question करेंगे, हम लोग inequality के, ठीक है, आप लोगोंने बोला था, inequality के कुछ questions और करने के लिए, तो बच्चा, ये तीन topic के questions करेंगे, dot figure, missing term, और inequality, ठीक, और ये रहा, आज का leaderboard आप सब के सामने, 20 question की हम लोगोंने, 15 स और 9, ये सही है, हाँ, चलिए, पढ़ी आए, मिलते हैं, फुरसे मुलाकात करते हैं, 12 बजे, मैं बताता हूँ रहा हूँ, ठीक है, मुलाकात करते हैं, 12 बजे, साड़े 6 बजे आज नहीं होगी, बच्चा, दो क्लास इस दर लिए ले रहे, साड़े 9 बजे वाली continuity break noise, बज क्वेशन आएगा, हमको थोड़ा सा मुस्किल लग रहा है, ऐसा sitting या puzzle का question नहीं पूछेंगे NTPC में, कि बहुत जादा हो जाएगा, लेंदी, मैं लेकिन उनको, हाँ, मौक था, मैं देखा था, लेकिन मैं उनको solve करके भेज दूँगा, ठीक है, चलो, खतम करते हैं, मिलते बारावजे, thank you so much everyone, take care and bye